नाजरीन, आप देख रहे हैं The Local Journalist और The Local Journalist के स्टूडियो में इस वक्त हमारे बीच मौजूद हैं जनाब डॉक्टर Majarul Islam साहब। मैं आपको बताता चलूं कि The Local Journalist की इम्पोर्टेंट सेगमेंट Doctors Segment में आज हमारे बीच मौजूद हैं डॉक्टर Majarul Islam साहब, जो कि MD DM critical medicine हैं, attach with Medica hospital Kolkata. Doctor Majarul Islam साहब, The Local Journalist में आपका welcome है sir.
Good evening. Good evening.
Sir, आज जिस तरह से देखा गया है कि पूरे देश में बरसात का मौसम है, सैलाब है, कई गांव डूबी हुई है, ऐसे मौके पर बहुत सारी बीमारियां फैलती हैं सर। आज हम लोग बात करेंगे सर डेंगू को लेकर। सर, क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर साहब आप डेंगू को लेकर, इस मर्ज को लेकर जो मच्छर के काटने से होता है और इतनी तेज़ी के साथ फैलता है कि वक्त नहीं देता है जो है पेशेंट्स को संभलने का, क्या कहना चाहेंगे सर?
सबसे पहले शुक्रिया। बरसात आ गया, हम लोग अभी तक हॉस्पिटल में डेंगू पेशेंट ज़्यादा नहीं मिल रहे, लिमिटेड नंबर मिल रहा है। लेकिन इस जो वेदर चेंज हो रहा है इसमें डेंगू के बिना और भी बीमारी आ रहा है। मेनली अभी इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा जो रेस्पिरेटरी सिम्टम लेके खांसी बुखार लेकर आ रहा है, लेकिन इसके बाद ही लग रहा है डेंगू पेशेंट एडमिट होगा। अभी तक डेंगू शुरू नहीं हुआ एज सच। डेंगू एक स्मॉल छोटा बीमारी से कॉम्प्लिकेटेड इवन डेथ भी हो जा हो सकते, तो इसीलिए डेंगू नॉर्मल फीवर की तरह नहीं है, ये अलग सा तरीका से सोचना पड़ते, क्योंकि every dengue patient can get complicated, means complicated हो सकते, इसीलिए डेंगू के बारे में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे।
सर, डेंगू जो मच्छर के काटने से होता है सर, तो ये सर जो है बताया जाता है कि ये साफ पानी में, पानी में ज़्यादातर डेंगू को देखा गया पाया जाता है सर, तो ये किस तरह से होता है सर, ये बताया सर साहब।
Dengue actually it's a viral borne disease. Virus dengue चार टाइप का डेंगू वायरस रहते। जनरली एक बार जब denguefever हो जाते आदमी का तो सेकेंड टाइम उसी टाइप का वायरस से नहीं होते, तीसरा चार टाइप अलग सा वायरस से होते। तो आदमी सोचते कभी कभी कि डेंगू हो गया मेरा और क्यों होगा। डेंगू एक बार होने के बाद बार बार होने का संभावना है। डेंगू कॉमनली सोचते कि गंदा पानी में जो फैलते, लेकिन डेंगू कॉमनली घर के आसपास में जो साफ शुदा पानी है उसमें भी ग्रो कर सकते। इवन जो लोग टब रखते गाछ, जो गाछ उसमें भी डेंगू, डेंगू जो वायरस वहाँ ग्रो करते।
जी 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 जी।
नॉर्मल पानी सराउंडिंग जो डार्टी एरिया है वहाँ भी डेंगू वायरस ग्रो करते।
तो सर, ये डेंगू से बचने के लिए सर क्या क्या प्रोसीजर आदमी को सोचना चाहिए सर, करना चाहिए?
डेंगू एक तो बीमारी जब हो जाएगा तब क्या आप करना चाहिए वो बताएंगे बाद में, पहले प्रिवेंशन क्या है।
जी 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 वो बताइए।
तो आदमी हम लोग बहुत कैजुअल रहते कि घर का बगल में जो जो डार्टी, स्पेशली रेनी सीजन में जो डार्टी एरिया है उसको साफ कर देना चाहिए।
जी।
पानी जो जमा हुआ है ना घर में, जो छोटा टब में, जो स्पेशली घर के अंदर में जो विंडो में रखते टब को पानी जमा जम जा रहा है उसको फेंक देना दो तीन दिन इंटरवल में।
जी। जी।
और सराउंडिंग क्लीन करना गवर्नमेंट के तरीका से तरफ से तो बहुत स्ट्रेटजी है, उन लोग डेंगू एलिमिनेशन जितना स्ट्रेटजी क्लीन साफ करने के लिए कोशिश करते वो तो करते, लेकिन हम लोगों का तरफ से इनिशिएट लेना चाहिए क्योंकि हम लोग साथ मीन्स अच्छा क्लीनलीनेस मेंटेन करेंगे, ठीक है। আমরা আমরা নিজেদের তরফ থেকেও ইনিশিয়েটিভ নিতে হবে যে আমাদের বাড়ির আশপাশে যে সমস্ত নোংরা আবর্জনা রয়েছে, বিশেষ করে যেগুলো টব বা ছোটো ছোটো জায়গাগুলো যেগুলো নোংরা আবর্জনা রয়েছে সেগুলোকে এই ডেঙ্গু বর্ষার সময়েতে যেন সেগুলো ক্লিন থাকে। আর সেকেন্ড থিং, এটা তো গেল আমাদের ডেঙ্গু ভাইরাসকে, যে ডেঙ্গু মসকিউটো, যে এডিস মসকিউটো, সেটাকে গ্রো করা প্রিভেনশন। নিজেদেরকে আমাদের जब हम लोग सोते रात में मॉस्किटो नेट यूज़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मॉस्किटो नेट मैक्सिमम प्रिवेंशन करते मॉस्किटो बाइट से। हाँ, कोई कोई सोचते कि हम लोग ऑल आउट लगा के जो मॉस्किटो रेपेलेंट जो ऑयल है उसको लगा के सो जाते, लेकिन उसमें हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन नहीं देते क्योंकि ये टाइम लगते जो पूरा होल रूम को गैस से भरना, इसका कॉम्प्लिकेशन भी है। सबसे बेहतर है कि मॉस्किटो नेट व्यवहार करना।
डॉक्टर साहब, देखा गया है कि अभी बहुत सारे जो है ए, क्या है कि वो लोशंस वगैरह निकले हैं जो बॉडी में लगाया जाता है, तो इस यहाँ वो क्या क्या कहेंगे?
ओडोमोस ओडोमोस लगाते हैं, उसमें उसमें भी जब कुछ मॉस्किटो नेट का ऑप्शन नहीं है, अब बाहर में है, कहीं पर गए वहाँ मॉस्किटो नेट अवेलेबल नहीं है, लगाने के का कोई जगह नहीं है, तब तो ओडोमोस वो जो क्रीम है वो लगा सकते।
जी।
सेकंड थिंग है कि सब लोग सोचते कि रात में ही डेंगू जो मॉस्किटो है, डेंगू जो एडिस मॉस्किटो है वो रात में ही काटते, लेकिन रात में नहीं, ये दिन में काटते। स्पेसिफिक ये स्पेशल इनका कैरेक्टर है, दिन में डे टाइम में काटते ज़्यादा, ठीक है।
अच्छा।
तो दिन में डे टाइम में जिस घर में मच्छर है, स्पेशली एल्डरली एज ग्रुप जो लोग सो रहे हैं, अलर्ट जो लोग जो लोग चल रहे फिर रहे उस लोग तो देख पाएगा कि कट रहा है, लेकिन जो लोग सोने के टाइम में, दिन में भी लंच के टाइम में कोई आदमी सोते, उस टाइम में मॉस्किटो नेट यूज़ करना। बच्चा लोगों को भी जब सोते मॉस्किटो नेट के अंदर ही सो सुलाना ठीक होगा।
डॉक्टर साहब, जिस तरह से आपने बताया कि इस तरह से हम लोग को अवेयरनेस की ज़रूरत है, तो डॉक्टर साहब बच्चों के अंदर जो देखा गया है कि इन्फेक्शन जल्दी फैलता है, और तो बच्चों को बचाने के लिए गार्जियंस को क्या करना चाहिए? हम्म।
फिर एक ही प्रिवेंशन जो पहले डिस्कशन किया वो तो करना ही पड़ेगा।
वो मच्छरदानी का होना ज़रूरी है।
मच्छरदानी, हाँ, जाल, नेट, मॉस्किटो नेट होना चाहिए। यंग जो जो किड्स और एल्डरली एज ग्रुप, ये लोग बीमारी इस, इसके अंदर बीमारी ज़्यादा फैल जाते और जब कॉम्प्लिकेशन होते इन लोगों का रिकवरी का संभावना बहुत कम हो जाते।
जी। डॉक्टर साहब एक इम्पोर्टेंट सवाल यहाँ मेरा ये होगा आपसे, जो मच्छर काटने के बाद जो डेंगू हो गया तो बुखार का टेम्परेचर क्या होता है डॉक्टर साहब, ये ज़रा सा बताएं।
देखिए इनका तीन तीन फेज है।
जी जी।
फर्स्ट दो तीन से चार दिन बहुत हाई ग्रेड फीवर रहते, 104, 105।
अच्छा। हम्म।
लेकिन ये मत सोचिए कि 104 5 ओनली डेंगू के कारण से हो सकते हैं, बाकी और अभी तो बरसात के मौसम में मलेरिया भी होगा तो साथ में कोई इन्फेक्शन भी हो सकते।
जी जी। जी। अच्छा।
तो डेंगू रिपोर्ट किए लेकिन फिर बुखार नहीं जा रहा है, डेंगू डायग्नोसिस हुआ बुखार नहीं जा रहा, मलेरिया भी साथ में करना चाहिए।
अच्छा।
मलेरिया का डिस्कशन डिटेल्स में नहीं करेंगे, लेकिन डेंगू चार दिन तक फीवर रह सकते, उसके बाद चार से सात दिन ये वाइटल पीरियड है, बहुत वाइटल पीरियड है। उस टाइम में क्या होते आदमी का जो लीवर, किडनी, हार्ट, लंग ये सब इन्वॉल्व करते जब जो जो लोग कॉम्प्लिकेशन हो जाते।
एक डॉक्टर साहब एक सवाल मेरा ये होगा, जैसा आपने बताया कि 104 टेम्परेचर जाता है, तो हाई टेम्परेचर कितना जाता है डॉक्टर साहब?
नॉर्मली जनरली एक सौ तीन, एक सौ चार, जिसका थर्मोरेगुलेशन मीन्स ब्रेन से टेम्परेचर कंट्रोल करते उसका एबनॉर्मलिटी रहेगा, उसका फीवर हाई ग्रेड हो सकते।
104।
कभी कभी किसी का एक दो दिन भी फीवर हो सकते, उसके बाद कॉम्प्लिकेशन शुरू हो जाने का संभावना रहता।
तो जिनको बुखार हुआ डेंगू डॉक्टर साहब, क्या क्या टेस्ट कराना चाहिए ये बताएं, क्योंकि जो व्यूवर्स हमारे जो व्यूवर्स हमारे देख रहे हैं इस वक्त the local journalist को, तो मेरे व्यूवर्स से कहूँगा चूँकि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट चल रहा है, बरसात का मौसम है और ये सब चीज़ें जो है वाकई बरसात में जो बहुत सारी डिजीज़ आती हैं, और डॉक्टर साहब के हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि डॉक्टर साहब ने अपना कीमती वक्त दिया। डॉक्टर साहब क्या क्या सिम्टम्स होता है डॉक्टर साहब, पहचान जिसको आप कहते हैं, लक्षण जिसको कहते हैं आप?
आ, हाँ, डेंगू हाई ग्रेड फीवर रहेगा continuous mostly most of the time, साथ में बॉडी एक बदन हाथ में बहुत दर्द होते, आ, जब ये मेनली सिम्टम है, बॉडी एक वीकनेस, ये initial few days, one two three days. After that generally common people doctor के पास एक दो, दो दिन के अंदर नहीं आते, उसके बाद ही आते, तब कॉम्प्लिकेशन स्टेज होने का संभावना ज़्यादा रहते। उस टाइम में क्या क्या होते, आदमी भूख चला जाते, जनरल वीकनेस, नोजिया, वोमिटिंग, उल्टी हो जाते, कभी कभी सांस पेट में दर्द होते। डेंगू के बारे में सब लोगों को पता है कि प्लेटलेट कम करते थे। प्लेटलेट कम होने के वजह से जैसे कॉम्प्लिकेशन ब्लीडिंग होते, gum bleeding, common gum bleeding, brush कर रहे आदमी तो देख रहे हैं कि गम से ब्लीड हो रहा है जो पहले नहीं होते थे। सेकेंड थिंग, आँख के नीचे ये जो कंजंक्टिवा जो वाइट पोर्शन है इसका कंजंक्टिवा बोलते हैं, कंजंक्टिवा में ब्लीडिंग स्पॉट आते। बॉडी के अंदर जब प्लेटलेट खूब कम हो जाते तब ब्लड बॉडी के अंदर छोटा छोटा रेड स्पॉट होते, उसको बोल, बोलते कि पेटे की। और जिसका पेट में घाव है उसका ब्लीडिंग मुख से, कफ से ब्लीडिंग आने का संभावना रहते, पायखाना से ब्लीडिंग होने का संभावना रहते। और बाकी जो जो रिपोर्ट में हम लोगों को पता चलते, कभी किसी का किडनी खराब हो जाते, किसी का वो एक्सट्रीम कंडीशन में जो लोग पहले से जो वाइटल जो वन टू फाइव डेज जो लोग पानी कम नहीं, कम अच्छा से नहीं पीते, कम पीते, उनके लिए haemo concentration dengue shock syndrome बोलते, dengue haemorrhagic fever, capillary leak means blood vessel जो नल सिरा से जो ब्लड जाते वहाँ से पानी बॉडी के अंदर चला जाते, पेट के अंदर पानी जम जाते, लंग के अंदर पानी जम जाते, हार्ट के आसपास में पानी जम जाते, इसको बोलते सेरोसाइटिस हम लोग। तो वो कॉम्प्लिकेशन जब हो जाते तब ये सिचुएशन में आते। और एक्सट्रीम सिचुएशन में देखे कि हम लोग ब्लीडिंग और भी ज़्यादा ब्लीडिंग प्लेटलेट देकर भी हम लोग ब्लीडिंग स्टॉप कर नहीं पाते, सांस लेने में दिक्कत होते, वेंटिलेटर में चला जाते, इसको ए आर डी एस बोलते, वो भी एक्सट्रीम कॉम्प्लिकेशन। लेकिन हम लोग फ्रिक्वेंटली मेडिकल हॉस्पिटल में हम लोग रहते, उधर हर जगह से जो रेफर केस आते, जो कॉम्प्लिकेशन कॉम्प्लिकेटेड डेंगू हम लोग आसपास आते, हम लोग नॉर्मल डेंगू पेशेंट एडमिट हुआ, प्लेटलेट कम हुआ, प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन का भी देने का भी ज़रूरत नहीं पड़ते, एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन देखते प्लेटलेट कौन सा ट्रेंड में है, इम्प्रूव कर रहे हैं तो हम लोग छोड़ देते। एक्सट्रीम कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में हम देखा कि liver failure, kidney failure, patient ventilator में है, मर गया, वेंटिलेटर से निकल भी आया, लीवर भी इम्प्रूव हुआ, किडनी भी इम्प्रूव हुआ, लेकिन ऑर्गन सपोर्ट के बाद नॉर्मली नहीं होते। इसीलिए सब आदमी को सोचना चाहिए जब इस मौसम में जब बुखार आ रहा है, हर बुखार एक डेंगू सोचना, अनलेस अदरवाइज प्रूवन, डेंगू नहीं तो मलेरिया। और जब क्लियर कट दिखाई दे देगा कि आपको खांसी हो रहा है, ठंड बुखार है, खांसी हो रहा है, तब डेंगू होने का संभावना कम है, क्योंकि इनिशियल फेज में डेंगू खांसी लेकर प्रेजेंट नहीं करते, तब आप वेट करते डेंगू का वो रिपोर्ट के बारे में। लेकिन एक चीज़, एक इन्फेक्शन के साथ दूसरा इन्फेक्शन रह, नहीं रहेगा ये कोई बोल नहीं पाएगा। डेंगू खांसी है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, साथ में डेंगू नहीं है बोलना मुश्किल है। जब परसिस्टेंट फीवर रहेगा तब हम लोगों को सब कुछ रिपोर्ट करके देखना पड़ता है।
रिपोर्ट के बाद ऐसे जब किसी को भी बुखार आए तो सबसे पहले टेस्ट करना चाहिए, डॉक्टर ही भी डॉक्टर से मिलना चाहिए
हाँ, बेसिक टेस्ट तो करना चाहिए, मेनली सीबी, हाँ कॉम्प्लीट, हाँ कॉम्प्लीट, हाँ आप लोग डॉक्टर के पास पहले भी आ सकते, नहीं तो रिपोर्ट करा के भी आ सकते।
और फौरन डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए।
कंप्लीट ब्लड काउंट जिसको प्लेटिलेट देखते, हीमोग्लोबिन देखते, पीसीबी देखते, जो कितना बॉडी फ्लूइड डेफिसिट है उसको पीसीबी में हम लोग मेजर करते। हीमोग्लोबिन चेक करते, हीमोग्लोबिन ज़्यादा बढ़ जाते जब बॉडी के अंदर पानी कम हो जाते। Platelet count, platelet count, WBC count भी कम हो जाते, प्लेटिलेट काउंट तो कम होते, इसलिए सीबीसी इसको कंप्लीट ब्लड काउंट बोलते।
डॉक्टर साहब एक सवाल यहाँ पर ये,
और साथ में ब-, लीवर फंक्शन, किडनी फंक्शन ये देखना पड़ता है।
डॉक्टर साहब ऐसे पेशेंट जिनको डेंगू हो जाता है इनके लिए खाने के लिए डाइट वगैरह क्या रहता है डॉक्टर साहब, जो कि जो कि बदन के अंदर जो इम्यूनिटी जो है, एनर्जी जो है बनाए रखे सर, डॉक्टर साहब इससे इसके बारे में कुछ बताएं।
एज सच, एज सच कोई ब-, खा, खाने का रेस्ट्रिक्शन नहीं है। जिसका बीमारी के लिए खाना रेस्ट्रिक्शन पहले से ही है वो तो रेस्ट्रिक्शन फॉलो करना चाहिए। और जो एज पर टॉलरेंस, जब आपको उल्टी लगेगा, बार बार उल्टी हो रहा है, आप कुछ खा नहीं पा रहे, तो फ्रूट जूस जैसे है, फ्रूट जो आपको अच्छा लगता है वही खाना। और जब प्लेटलेट कम हो जाते हैं तब बहुत क्रिटिकल लेवल है, तब तो हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ते। तब हम लोग एज पर प्लेटलेट काउंट जो थोड़ा सॉफ्ट जो ब्लीडिंग होने का संभावना कम करते वो वाला दवाई देते, उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपेनिक डाइट हम लोग देते। नहीं तो खाना एज सच कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है।
आ, देखा गया है डॉक्टर साहब के देश हमारा गरीब देश है और वाकई जहाँ पर जो है कि सैलाब आ गया है और समुंदर उफान पे है, दरिया उफान पर है, ऐसे जगह पर गरीब बच्चे हैं, मजदूर बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो इन लोगों के लिए डॉक्टर साहब क्या क्या पैगाम देना चाहेंगे ताकि ये लोग भी जैसे ही बुखार हो करीबी हेल्थ सेंटर में जाए और जाके डॉक्टरों से मिले और डॉक्टर भी उनका कोऑपरेशन कर सके, उनका इलाज कर सके।
डेंगू को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी उन लोगों का निगलिजेंस नहीं है, क्योंकि एक डेंगू डेथ सब ऑडिट होते, गवर्नमेंट ऑफिसर भेजते, dengue protocol either government setup में और प्राइवेट सेटअप में एडमिट होते, दोनों जगह में ऑडिट होते, सीनियर मेडिकल ऑफिसर देकर ये ऑडिट करते। इसीलिए हर टाइम प्राइवेट में ही जाना पड़ेगा ये ज़रूरत नहीं है, आप गवर्नमेंट में जाइए। वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट सर्कुलर जारी करते हर साल में, जब वो लोग भेजते, जो प्रोटोकॉल हम लोग एक चार्ट रहते, डेली चार्ट, जो एक प्रीडिफाइंड चार्ट, वो फिलअप करना पड़ते, उसी प्रोटोकॉल में हम लोग को जाना पड़ता है। हर जगह में ये प्रोटोकॉल फॉलो करते। आप गवर्नमेंट में जाइए, लेकिन जब आपको लगेगा कि तबीयत ठीक नहीं लग रहा है, आइदर गवर्नमेंट में जाइए नहीं तो प्राइवेट में जाइए।
डॉक्टर साहब, the local journalist के जानिब से जो ये अवेयरनेस प्रोग्राम आज आप हमारे साथ जुड़े हैं और बहुत ही अच्छा नेक काम कर रहे हैं और डेंगू के लिए बता रहे हैं लोग को किस तरह से डेंगू से बचना है, चूँकि बरसात में पानी में डेंगू पैदा होता है, वायरस पैदा होता है, इन्फेक्शंस ज़्यादा होते हैं, बच्चों को होते हैं, तो लोगों को इससे बचने के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे डॉक्टर साहब, आप ये बता जरा सा पैगाम दें ताकि लोग इनसे बचें। इसी वे में क्या क्या बताना चाहेंगे आप?
फिर वही घर का क्लीनलीनेस, आसपास में पानी जो जमा हुआ है, जहाँ डेंगू एडिस मॉस्किटो ग्रो करते, वहाँ हटा देना चाहिए। हर घर के बगल में है, हम लोग इग्नोर करते चलने के टाइम में, देखते क्या है, मैं हम तो ठीक हूँ, लेकिन इंडिविजुअल लेवल में जब कम करेंगे ये कलेक्टिवली बहुत बड़ा इफेक्ट होगा, ठीक है। सेकेंड थिंग, जब बुखार आएगा तब डॉक्टर के पास कंसल्ट करिए, ज़रूरत पड़े तो डॉक्टर ही बता सकते हैं ये कॉम्प्लिकेशन होने का संभावना है कि नहीं। जब तक डॉक्टर आप लोगों को क्लियरेंस नहीं देगा, घर में आपका कॉम्प्लिकेशन होने का संभावना कम है, तब तक आप डॉक्टर के पास टच में रहिए। डेंगू सब होते, हर साल में होते, आदमी ठीक होकर घर में आते। हम लोग एक एक दिन मेरा हॉस्पिटल में लास्ट साल में चालीस पचास करके डेंगू पेशेंट एडमिट होते। हम लोग most of the patient discharge हो जाते, डरने का कोई नहीं है, लेकिन डॉक्टर के पास सावधानी जरूरत है।
सावधानी ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर Majarul Islam साहब। तो नाजरीन, आप देख रहे हैं The Local Journalist की स्पेशल Doctors Segment। मैं आपको बताता चलूं, The Local Journalist की हर मुमकिन कोशिश अवाम से जुड़ी हर मुद्दे को, अवेयरनेस के प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने का, ताकि वो एजुकेशन सेगमेंट हो, हेल्थ सेगमेंट हो, हाइजीन सेगमेंट हो। चूँकि मैं बताता चलूँ फिर एक बार आपको कि बरसात का मौसम है, चारों तरफ बारिश का मौसम है और डेंगू से बचने के लिए आप अपने अतराफ़ में पानी को जमा ना रखें, साफ़ सफाई का पूरा एहतमाम करें, इंतज़ाम करें। आप हमारे चैनल को फेसबुक पर हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, बंगाली में देख सकते हैं, जो कि ट्वेंटी फोर सेवन है। और आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। पल पल की अपडेट्स के लिए आप बने रहें The Local News के जर्नलिस्ट के साथ। मैं शमशुद्दीन The Local News के स्टूडियो से बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.